चलो आज हम पढ़ते हैं स्टैंडर्ड टू के चैप्टर थ्री, ठीक है? चैप्टर थ्री हिंदी बुक के चैप्टर थ्री पढ़ेंगे। उससे पहले सबको वेरी गुड आफ्टरनून एंड गर्मी का मौसम चल रहा है तो आप जब भी पढ़ाई करते हो लॉन्ग टाइम के लिए तो पास में अपना ग्लूकोज़ और पानी वगैरह रख के पढ़ाई करो, क्योंकि पढ़ाई में डिस्टर्ब नहीं होगी, बार बार उठकर नहीं जाओगे और आपके डिहाइड्रेशन भी नहीं होगा। और गर्मी के लिए बहुत आवश्यकता है अपनी बॉडी में ग्लूकोज़ होना, ओके? हमें शक्ति मिलती है तभी तो हमारा दिमाग काम करेगा, ठंडा रहेगा, हम पढ़ाई में कंसंट्रेट कर सकते हैं। अगर उससे मगर उससे पहले मैं और कुछ बोलना चाहती हूँ। अगर अभी तक भी कोई मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो पहले प्लीज़ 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 सब लोग सब्सक्राइब कर लो एंड साइड पे एक बेल आइकन होगी उस पे प्रेस कर लो ताकि जो भी पोस्ट करूँ आप तक पहला नोटिफिकेशन जाए। Thank you इस सब के लिए। तो आज चलो पढ़ते हैं चिड़ा चिड़िया। क्या पढ़ेंगे? चिड़ा चिड़िया। चिड़ा चिड़िया क्या है? पहले ये बात है, चिड़ा चिड़िया क्या है? चिड़ा यानी कि मेल बर्ड है, चिड़िया यानी कि फीमेल बर्ड है, ठीक है। चिड़ा का दोनों जोड़े, दोनों जोड़े, ठीक है। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि अनाज दालें में सब्जियां कहाँ से आती है? खेतों से घर की रसोई तक पहुंचने के लिए इन्हें अनेक पहाड़ों से गुजरना पड़ता है। इस पाठ में इसी बारे में बताया गया, पढ़िए और जानिए। अनाज, दाल, सब्जियां, इन सब के बारे में यहाँ पे पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलो देखते हैं। एक किसान अपनी पत्नी के साथ पेड़ की छाया में बैठकर खाना खा रहा था। पास ही दरी पर उनका बच्चा लेटा हुआ था। तभी एक चींटी ने बच्चे को काट लिया। बच्चा रोने लगा। तो क्या हुआ? एक किसान अपनी पत्नी के साथ पेड़ की छाया में, ओके, एक किसान कैसे, किसान यानी कि फार्मर, अपनी पत्नी के साथ, अपनी वाइफ के साथ पेड़ के छाया अर्थात पेड़ के छाया में वो नीचे बैठकर खाना खा रहा था। पास ही दूर पर उनका बच्चा लेटा हुआ था। पास ही थोड़ी दूर में उनका बच्चा क्या हुआ था? लेटा हुआ था, ठीक है। तभी एक चींटी, चींटी यानी कि अंट, चींटी ने बच्चे को काट लिया, आके बच्चे को काट लिया। बच्चा रोने लगा। तो बच्चा क्या किया? रोने लगा बच्चों से, रोया, क्राइंग की। उसे चुप कराने के लिए किसान की पत्नी ने उसके मुंह में एक रोटी का टुकड़ा डाल दिया। तो उसे चुप कराने के लिए किसान की पत्नी ने उसके मुंह में क्या डाल दिया? एक रोटी का छोटा सा टुकड़ा डाल दिया। किसान ने जब यह देखा तो बच्चे के मुंह से रोटी का टुकड़ा निकाल कर फेंक दिया और पत्नी को समझाया। तो जब किसान ने ये देखा कि उसकी पत्नी ने उसके मुंह में, उसके बच्चे के मुंह में एक रोटी का टुकड़ा डाल दिया है, तो उसे निकाल कर फेंक दिया और पत्नी को समझाया। किसान का बोला, किसान ये डडड यानी कि किसान ने बोला, अरे अकल की खोटी क्यों इसे खिलाई रोटी। क्या हुआ ना, बोली कि अरे अकल की खोटी क्यों इसे खिलाई रोटी। तो अकल की खोटी यानी कि क्या है, कम अकल वाली, कम अकल वाली, जिसके पास थोड़ी सी कम अकल होती है। अकल की खोटी क्यों इसे खिलाई रोटी, क्यों उसको खिलाई रोटी, वो डांट के बोला। बिना दांत के कैसा खाएगा यह रोटी। अरे इसके पास दांत तो है ही नहीं, तो ये कैसे खाएगा रोटी। जिस क्या समझा और डाल दिया उसके मुंह में जाके रोटी। दांत बिना वाला कैसे चबाएगा ये रोटी, दांत तो है नहीं तो चबाएगा कैसे रोटी। इसे घर ले जा, ले जाकर दूध पिला या दाल चावल मिलाकर खिचड़ी बना। इसे क्या कर, घर ले जा, जाकर दूध पिला या फिर दाल चावल को मिलाकर खिचड़ी बना और उसी को खिला। उसी पेड़ पर एक घोंसले में चिड़ा चिड़िया अपने बच्चों के साथ बैठे थे। उसी पेड़, जिस पेड़ के छाया में किसान और किसान की पत्नी खाना खा रहे थे, उसी पेड़ पे एक घोंसले में चिड़ा चिड़िया अपने बच्चों के साथ बैठे थे। चिड़ा उड़कर नीचे आया और फेंका हुआ रोटी का टुकड़ा चोंच में दबाकर अपने बच्चों के खाने के लिए ले आया। तो चिड़ा उड़कर फटाक से नीचे आया और फेंका हुआ रोटी का टुकड़ा अपनी चोंच में दबाकर उठाया और अपने बच्चों के खाने के लिए ले गया। चिड़िया ने किसान की बात सुन ली थी। तो उसकी पत्नी जो थी चिड़िया, उसने क्या की थी ना, किसान की बात सुन ली थी। उसने सोचा रोटी का टुकड़ा मेरे बच्चों के गले में फंस गया तो, तो उसने सोचा अगर रोटी का टुकड़ा मेरे बच्चे के गले में फंस गया तो, यह बोली उसको। चिड़िया बोला, अकल है तेरी बिल्कुल खोटी, मैं ना खिलाऊं अपने बच्चों को रोटी। तो चिड़िया क्या बोलती है, अकल है तेरी बिल्कुल खोटी, मतलब तेरे पास भी अकल कुछ ज़्यादा नहीं है, बहुत ही कम है। मैं ना खिलाऊं अपने बच्चों को रोटी, मैं अपने बच्चों को रोटी ना खिलाऊं, मैं रोटी नहीं खिलाऊंगी मैं अपने बच्चों को। चिड़ा बोला, अरे मेरी भोली चिड़ैया अनजान क्यों होती है खिचड़ी, सॉरी क्या होती है खिचड़ी, पहले ये तो जान। तो क्या बोलती है वो, अरे मेरी भोली चिड़िया, चिड़िया यानी कि चिड़िया, अनजान तो अनजान है, तुझको कुछ नहीं मालूम, खिचड़ी क्या होती है ये पहले तो जान ले, उसके बाद बोलना कि खिचड़ी खिलानी है। ओके, पहले लाओ चावल फिर लाओ दाल, दोनों को पकाकर नमक डाल, जब पके चावल जब पके दाल, फिर सजाओ खिचड़ी से अपना थाल। तो चिड़िया ने क्या बोला, पहले चावल लाओ फिर जाकर दाल लाओ, दोनों को पकाओ, ओके, उसके बाद नमक डालो, और जब चावल पक जाएगा दाल पक जाएगी, फिर तुम्हारी खिचड़ी भी तैयार हो जाएगी, फिर अपनी थाल में खिचड़ी सजाना।
चिड़िया बोली, कैसे आए चावल, कहाँ से लाऊं दाल? चिड़िया बोलती है, चावल कैसे आए और दाल मैं कहाँ से लाऊं? कैसे पकाऊं खिचड़ी, जो तुम बोल रहे हो कि मैं पकाऊं खिचड़ी, दाल और चावल लाकर, जो खाए मेरे लाल और जो मेरे बच्चे खाएँगे। चिड़ा था चतुर बोला, चिड़ा चतुर था, बहुत ही बुद्धिमान था, तो वो बोला, चिड़ा बोला, बादल आकर बरसेंगे, पानी सब में भर देंगे, पेड़ नहाए पानी में, मछली उछले ताले में, मेढक टट्टर शोर करे, कोयल कूकू टेर करे। तो चिड़िया क्या बोलती है, बादल आकर बरसेंगे, बादल आकर धरती पे बरसेंगे, पानी सब में भर जाएँगे, पानी हर जगह भर जाएगी, पेड़ नहाए पानी में, अगर बादल बरसेंगे, बारिश होगी तो पेड़ भी पानी में नहाएगा, मछली उछले तालों में, तालाब तालाब और क्या तालाब नदी, इस इनमें मछली उछलेंगे, खेलेंगे, मेढक टटर शोर करेंगे, मेढक आवाज़ें करेंगे और कोयल भी कूकू करके आवाज़ करेंगे, ठीक है। उस पानी में जाकर हम करें धान का तब रोपण, धीरे धीरे धान बढ़ेगा, सोने सा रंग खूब चढ़ेगा, तब उसको काटेंगे हम छोटे बड़े गाँव के जन। उस पानी में जाकर हम करें धान का तब रोपण। जब पानी सब खेत में भर जाएगा तब उस पानी में हम धान का रोपण करेंगे। रोपण यानी कि धान लगाएँगे, बीज बुनेंगे, बीज के बाद उससे थोड़ा थोड़ा छोटी छोटी वाली उससे क्या निकलेगी, थोड़ी छोटी छोटी वाली हुआ उससे पत्र दो बीज वाला निकलेगी, फिर उसको हम लगाएँगे, फिर वो धान का पेड़ होगा, फिर उससे धान निकलेगी। धीरे धीरे धान बढ़ेगा, सोने सा रंग खूब चढ़ेगा। जैसे जैसे धान बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उसकी कलर सोने जैसा होता जाएगा। तब उसको काटेंगे हम, जब सोने जैसा एकदम कलर हो जाएगी तब उसको हम काटेंगे छोटे बड़े गाँव के जन, हाँ, छोटे बड़े गाँव के लोग उसे काटेंगे। चिड़े ने रुक कर देखा कि चिड़िया उसकी बात ध्यान से सुन रही है या नहीं। फिर बोला, चिड़े ने थोड़ा ये सब बोलकर थोड़ा रुक गया और देखा कि चिड़िया उस बात को ध्यान से सुन रही है या नहीं। तो फिर बोला, चिड़ा बोला, जब सूरज कुछ गरमाएगा तब धान खड़ा सूख जाएगा, ओखल में डाकल हम कूटेंगे उसे धम धम धम, भूसा फिर जब उतरेगा उसमें से चावल निकलेगा, ऐसे चावल आएगा समय बहुत लग जाएगा। तो क्या बोलती है, जब सूरज कुछ गरमाएगा, जब सूरज अपनी रोशनी के बल से गर्माहट देगी तब धान खड़ा सूख जाएगा, तब धान एकदम सूख जाएगा। ओखल में डालकर हम कूटेंगे, ओखल यानी कि जिसमें धान कूटा जाता है, ठीक है, उसे धम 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 आवाज़ें करके कूटेंगे। भूसा फिर जब उतरेगा, उसके जो छिलका है वो जब उतर जाएगा, उसमें से क्या निकलेगा? चावल निकलेगा। ऐसे चावल आएगा, समय बहुत लग जाएगा। और ऐसे जब चावल आएगा हमारे पास तो समय तो बहुत लग जाएगा ना। अपने चिड़े की बुद्धि पर चिड़िया बहुत खुश हुई। तो अपने चिड़े की बुद्धि पर चिड़िया ने बहुत खुश हुआ, प्रसन्न हुआ। फिर उसने पूछा, मेरे चिड़े एक बात बता, अब दाल का भी कुछ दे बता। तो फिर उसने पूछा कि मेरे चिड़े, चावल को तो आपने बता दी, चावल कैसे आते हैं, लेकिन दाल कैसे आते हैं उसका भी थोड़ा ज्ञान दे दे। फिर चिड़ा बोलता है, क्या बोलता है, चलो देखते हैं। जंगल में मैं जाऊंगा, वहाँ से लकड़ी लाऊंगा, एक बढ़ई बुलवाऊंगा, उससे हल बनवाऊंगा, बढ़ई के दाम चुकाऊंगा, हल को बैल में जोतूंगा, हम तुम दोनों तब मिलकर चलाएंगे हल धरती पर, दाल का दाना जमाएगा जमाएंगे, अपना पसीना बहाएंगे। फिर बादल जल बरसेगा, सूरज धूप दिखाएगा, निकल पड़ेंगे कुछ दिन में दो पत्तों के दाने, फिर पत्ते हर लहराएंगे, फूल सजीले आएंगे, फूलों के भीतर से फूटेंगी फलियां जैसे, उन फलियों को तोड़ूंगा, दाल के दाने बटोरूंगा, डालियाँ जब भर जाएगी, ऐसे दाल आएगी। तो क्या बोल, जंगल में मैं जाऊंगा, जंगल में मैं जाऊंगा, वहाँ से लकड़ी लाऊंगा, वहाँ से क्या लाऊंगी, लकड़ी लाऊंगी, ओके, कुछ वुड लाऊंगी, काठ लाऊंगी, एक बढ़ई बुलवाऊंगा और एक बढ़ई को, एक कारपेंटर को बुलाऊंगी, उससे हल बनवाऊंगी और उसको बोलूँगी कि तू आ, ये लकड़ी पकड़ और उससे हल बनवा, ठीक वैसी तरह बढ़ई के दाम चुकाऊंगी और बढ़ई को पेमेंट करूंगी, उसके काम किए के दाम चुकाऊंगी, हल को बैल में जोतूंगा, हल को लेके बैल में, बैल में क्या करूंगी, जोतूंगा, जोतूंगी उसको। हम तुम दोनों तब मिलकर, हम और तुम, हम दोनों मिलकर चलाएंगे हल, कहाँ पर, धरती पर चलाएंगे, दाल का दाना जमाएंगे, उसके बाद दाल का जो दाना होता है, बीज होता है, उसको फेंकेंगे या फिर जमाएंगे, अपना पसीना बहाएंगे। पसीना बहाना यानी कि मेहनत बहुत करेंगे। फिर बादल जल बरसाएगा, सूरज धूप दिखाएगा। फिर क्या होगा ना, बादल जल बरसाएगा और सूरज भी अपना धूप दिखाएगा। निकल पड़ेंगे कुछ दिन में दो पत्तों के दाने, और कुछ ही दिनों में दो पत्तों वाली दाने निकल जाएंगे। फिर पत्ते हरे लहराएंगे। फिर क्या होगा, पत्ते हरे हरे होके लहराएंगे, फूल सजीले आएंगे, फूल सुंदर और सजे हुए आ जाएंगे। फूलों के भीतर से फूटेगी फलियां जैसे, फूलों के भीतर ही एक फलियों जैसे, एक फ्रूट जैसे वो फूटेगी।
उन फलियों को तोड़ूँगा, उस फलियों को क्या कर दूँगी, तोड़ूँगी एंड दाल दाल के दाने बटरूँगा और दाल के दाने को इकट्ठा करूँगी। बटरूँगा यानी कि इकट्ठा करना। डलिया जब भर जाएगी ऐसे दाल आएगी, और जब डलिया भर जाएगी वैसे ही दाल आएगी। चिड़िया ने कहा ये तो बहुत दिनों का काम है। चिड़िया की बात सुन चिड़िया हंसकर कहने लगा। चिड़िया ने क्या कहा ना, ये तो बहुत दिनों का काम है। तो चिड़िया की बात सुनकर चिड़िया ने हंसा और फिर क्या बोलता है देखो, चिड़ा बोलती है जो चाहती है बच्चों को खिचड़ी खिलाना तो पड़ेगा चावल और दाल उगवाना। इसीलिए तो कहती हूँ पगली भूल जा बातें पिछली। तो चिड़ा बोलती है जो चाहती है बच्चों को खिचड़ी खिलाना तो पड़ेगा चावल और दाल उगाना। जो, जो जो भी चाहते हैं अपने बच्चों को दाल और खिचड़ी खिला, सॉरी खिचड़ी खिलाएं तो उनको क्या पहले बनना बनाना चाहिए, चावल और दान दाल बनाना चाहिए, उसको प्रस्तुत करना चाहिए, उगाना चाहिए। इसीलिए तो कहती हूँ पगली भूल जा बातें पिछली। इसीलिए तो, तो पगली तुझे कहती हूँ कि पिछली बातें भूल जा। बच्चों को खिला रोटी दाना, बच्चों को तू रोटी दाना खिला, उसके बाद कुछ कीड़े पकड़ लेना, उसके बाद कुछ कीड़े कुछ इंसेक्ट पतक पकड़ के लाना, प्रेम और प्यार से उन्हें वो सब भी खिलाना, पहलवान सा उन्हें बनाना, पहलवान की तरह उनको बहुत स्ट्रॉन्ग ही बनाना है। यह सुनकर चिड़िया अपने चोंच से बच्चों को रोटी तोड़ तोड़ कर खिलाने लगी। ये बात सुनकर चिड़िया क्या करती है, अपनी चोंच से बच्चों को रोटी तोड़ तोड़ कर खिलाने लगी। बड़ा मज़ा आया ना ये सब्जेक्ट पढ़ के? हाँ, मुझे भी बड़ा मज़ा आया आप सबको पढ़ा के। देन चलो इसके देखते हैं कुछ कठिन शब्द अर्थ जानिए। अकल की खोटी, कम अक्ल वाली, जन यानी कि लोग, सजील यानी कि सुंदर और सजे हुए, चीरे यानी कि चिड़िया, पसीना बहाना मेहनत करना, बटोरना यानी कि इकट्ठा करना। तो ये आपकी ख़त्म हो गई आज के सेक्शन यानी कि आज के चैप्टर क्या पढ़ा रहे थे हम, चिड़ा और चिड़िया। तो नेक्स्ट क्लास हम इसके करेंगे क्वेश्चन आंसर। तब तक के लिए अगर आप किसी भी वर्ड का अगर आपका मालूम नहीं हुआ उसका मतलब तो मुझे कमेंट्स पे फटाफट से बता दीजिए तो मैं बोल दूँगी। एंड डाउट क्लियर करने को बहुत ही ज़्यादा कोशिश करूँगी। लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। रखती हूँ, tata bye bye, have a nice day.